Hello everyone, welcome back to my channel Beauty Point. मैं लवली भारद्वाज। मेरे आज के वीडियो में शेयर करने वाली हूँ घर पे bleach करने का बहुत ही आसान तरीका। कैसे आप अपने घर पे अपना खुद का bleach कर सकते हो वो मैं आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। bleach करना बहुत आसान होता है, बट कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, because छोटी छोटी सी मिस्टेक बड़ी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। तो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है वो सब मैं इस वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन करने वाली हूँ। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में जो bleach यूज़ करने वाली हूँ वो है Nature's का गोल्ड bleach. ये bleach ऑल स्किन कलर को सूट करता है। अगर आपका स्किन फेयर है तो भी, मीडियम और डार्क है तो भी। बहुत ही प्यारा सा bleach है। ये आपके सारे फेशियल हेयर को ब्राउन करने के साथ साथ आपके फेस पे एक एक्स्ट्रा शाइन भी ऐड करते हैं। बट ये जो bleach है ये क्योर करता है कि आपको एक्स्ट्रा शाइन के लिए मंथ में दो बार bleach यूज़ करना चाहिए, बट मुझे लगता है कि मंथ में bleach बस एक बार ही यूज़ करना चाहिए, because bleach में कुछ केमिकल होते हैं जो स्किन के लिए सही नहीं होते। तो एक बार भी bleach आप फेस पे यूज़ करते हैं तो आपके सारे फेशियल हेयर कम से कम एक मंथ के लिए तो ब्राउन हो ही जाते हैं। तो फिर जब दोबारा से वो ब्लैक हो जाते हैं तो फिर से यूज़ कर लीजिए, बट ज़्यादा bleach करने से आपको बचना है। अब bleach करने का तरीका क्या है वो देख लेते हैं। अप्रॉक्सीमेटली सारे bleach में आपको दो चीज़ें मिलती हैं, bleach क्रीम और एक्टिवेटर। किसी किसी bleach क्रीम में आपको प्री bleach क्रीम और पोस्ट bleach क्रीम भी मिलते हैं। तो प्री bleach क्रीम को पहले यूज़ करना होता है और पोस्ट bleach क्रीम को लास्ट में यूज़ करना होता है। और सारे bleach में ये नहीं मिलते हैं, तो इस bleach क्रीम में भी ये नहीं है। इसमें आपको दो छोटे छोटे से कंटेनर मिल रहे हैं। बड़े वाले कंटेनर में आपको bleach क्रीम मिल रहा है और छोटे वाले कंटेनर में एक्टिवेटर मिल रहे हैं। तो अगर आप सिंगल पैक bleach यूज़ कर रहे हो तो आपको उसमें जो भी क्रीम मिलते हैं वो एक यूज़ के लिए ही मिलते हैं, तो आप सारे bleach क्रीम को यूज़ करेंगे। बट उसके साथ जो एक्टिवेटर मिलता है वो पूरा एक्टिवेटर आपको यूज़ नहीं करना होता है। सिंगल पैक में भी एक्टिवेटर की क्वांटिटी ज़्यादा मिलती है और वो पूरा एक्टिवेटर यूज़ नहीं करना होता है। इन चीज़ों को ध्यान में रखना होता है। तो यहाँ पे मैंने bleach क्रीम ले लिया है और उसका 25% ओनली इसमें एक्टिवेटर ऐड किया। आप किसी भी स्किन टाइप के लिए bleach क्रीम रेडी कर रहे हो, आपको एक्टिवेटर 25% ही ऐड करना है। और एक्टिवेटर ऐड करने के बाद इन दोनों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, जस्ट ही अप्लाई कर लेना होता है। ओके, तो यहाँ पे हमारा bleach क्रीम रेडी हो चुका है। अब इसको यूज़ कैसे करना है वो भी देख लेते हैं। फ्रेंड्स, तो चलिए हम bleach कैसे करेंगे ये भी देख लेते हैं। bleach करने से पहले आपको फेस को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लेना है, या फिर फेशियल टिश्यू यूज़ कर लीजिए या फेस वॉश कर लीजिए, बट आपका फेस पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए। कोई भी मेकअप, धूल, गंदगी फेस पे नहीं होनी चाहिए। जब भी आप क्लीन फेस पे bleach अप्लाई करेंगे तो ही आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही अच्छे से क्लीन कर दिया स्किन को। उसके बाद हम अप्लाई करेंगे bleach क्रीम को। bleach क्रीम जब भी आप एक्टिवेटर के साथ मिक्स करने के बाद फेस पे अप्लाई करते हो तो उससे आपके सारे फेशियल हेयर जो भी फेस में होते हैं वो ब्राउन हो जाते हैं और फेस का कलर भी लाइटन हो जाता है, फेस पे बहुत ही प्यारा सा ग्लो भी आ जाता है। तो जब भी आप फेस पे bleach क्रीम अप्लाई करते हो, गलती से भी आपके आप अगर आपके आईब्रोज़ पे लग जाते हैं तो आपके आईब्रोज़ भी ब्राउन हो जाएंगे। इन चीज़ों से बचने के लिए आपको अपने आईब्रोज़ पे यूज़ करना है पेट्रोलियम जेली या फिर कोई भी मॉइस्चराइजर, पॉन्ड्स क्रीम अगर आपके घर में तो वो भी अप्लाई कर सकते हो।
इस पर अगर आईब्रोज पे ये क्रीम अप्लाई कर दोगे तो गलती से भी अगर bleach क्रीम लग भी जाती है तो आपके आईब्रोज ब्राउन नहीं होंगे। इसके बाद आपको फेस पे bleach क्रीम को अप्लाई करना है। अगर आप फिंगर से कंफर्टेबल हो तो फिंगर यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज आप ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप जैसे भी कंफर्टेबल हो bleach को अप्लाई कर लीजिए। और bleach को अप्लाई करने के बाद आपको इसको छोड़ना होता है फेस पे फिक्स टाइम के लिए, इसको ड्राई नहीं करना होता है, ये कोई फेस पैक नहीं है। यस गाइस, इसको फेस पे ड्राई नहीं करना होता। अगर आपका फेस कलर फेयर है तो आप इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ेंगे और डार्क टू मीडियम है तो टेन टू ट्वेल्व मिनट छोड़ेंगे, उससे ज़्यादा फेस पे bleach नहीं छोड़ेंगे। इसको अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हो और अच्छे तरह से फेस को रिलैक्स करना चाहते हो bleach करने के बाद, तो नाइट में इसको यूज़ करना ज़्यादा बेस्ट होगा। नाइट के टाइम में इसे यूज़ कर लीजिए, फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद फेस पे टोनर अप्लाई कर लीजिए और देन ओवरनाइट फेस को ऐसे ही छोड़ दीजिए। bleach को क्लीन करने के बाद भी अगर पॉसिबल हो तो 24 घंटे तक आप फेस पे कुछ भी अप्लाई नहीं कीजिए, आई मीन कोई भी मेकअप उबटन वगैरह नहीं यूज़ कीजिए। इन चीज़ों से आपके फेस में कोई भी इन्फेक्शन हो सकती है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपके फेस पे कोई भी एक्टिव पिंपल है, कोई भी स्किन एलर्जी प्रॉब्लम है तो आप bleach मत यूज़ कीजिए, बिकॉज bleach में केमिकल होते हैं और थोड़े बहुत इचिंग वगैरह होती है bleach को यूज़ करने के बाद। तो अगर प्रॉब्लम है तो और भी प्रॉब्लम बढ़ सकती है, ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो अगर प्रॉब्लम वाली स्किन है तो bleach को मत यूज़ कीजिए, बिकॉज bleach में केमिकल होते ही हैं और ये आपके लिए ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। तो मैंने पूरे फेस और नेक पे भी bleach अप्लाई कर दिया है। स्किन टाइप जैसा भी मैंने आपको अभी दिखाया, जिस स्किन पे वो मीडियम है तो ट्वेल्व मिनट के लिए मैक्सिमम इसको छोड़ेंगे। ट्वेल्व मिनट के बाद फेस को क्लीन कर लेंगे। फेस को क्लीन करने के लिए आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, स्पेचुला के हेल्प से इसको निकाल सकते हो या फिर पानी के हेल्प से इसको पूरा क्लीन कर सकते हो। इसको निकालने के बाद आपको बस टोनर यूज़ कर लेना है फेस पे, उसके बाद कुछ भी यूज़ नहीं करना है। नाइट टाइम में bleach कीजिए, ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। और bleach महीने में बस एक बार कीजिए, एटीन प्लस के हो तो ही bleach कीजिए। आई होप सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे पाई हूँ। अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना। मेरे चैनल पे और भी कई सारे वीडियोज़ हैं bleach के, तो मैं उन वीडियोस को भी आई बटन में भी और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगी, तो आप चाहो तो चेकआउट कर लेना। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।